Hello everyone, this is Pranav Sharma, your physics faculty Motion Foundation. बच्चों आज हम यहाँ पर Class 7th के NSO Olympiad, IOS Olympiad के लिए कुछ PYQs लेकर आए हैं, है ना। यहाँ पर हम चैप्टर लाइट के कुछ PYQs करेंगे बच्चों, देखेंगे कि आपके चैप्टर लाइट की जो, अ, आपकी जो तैयारी है वो कैसी, प्रिपरेशन आपकी कैसी चल रही है, ठीक है। आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना, नोटबुक और पेन लेकर साथ में बैठ जाओ। क्वेश्चन सबसे पहले आएगा, हम क्वेश्चन पढ़ेंगे, आप भी मेरे साथ साथ क्वेश्चन करेंगे अगर आपको आता है तो, ठीक है। ट्रायल करेंगे, अगर नहीं आ रहा तो घबराने की बात नहीं है, हम यहाँ पर उसको सॉल्व करेंगे। बट मेक श्योर कि आप एक परफेक्ट नोट्स बना रहे हो आपके इन PYQs की, जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे बच्चों प्रैक्टिस में, ठीक है। सो चलो स्टार्ट करते हैं, बिना टाइम वेस्ट करें हमारा आज का सेशन। पहला क्वेश्चन है बच्चों यहाँ पर हमारे पास, the given diagram show a prism whose one surface is reflecting, sorry, हमें यहाँ पर एक प्रिज्म गिवन है बच्चों, उसके बाद यहाँ पर डिफरेंट एंगल्स हमें यहाँ पर कॉलम 1 एंड कॉलम 2 में गिवन है, हमें यहाँ पर मैच करना है, ठीक है। मतलब आर वन की वैल्यू क्या है, आर टू की वैल्यू कौन सी होगी इसमें से, थीटा वन थीटा टू हमें यहाँ पर फाइंड करना है, ठीक है। देखो बच्चों प्रिज्म से क्वेश्चन आया है। अगर मैं यहाँ पर लाइट चैप्टर की बात करूँ तो आपके पास प्रिज्म और प्लेन मिरर, इन दोनों से क्वेश्चंस बच्चों आते हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स आते हैं। सो प्लीज़ आप ये दो कॉन्सेप्ट तो काफ़ी अच्छे से करके जाना, ठीक है। तो पहले तो हम प्रिज्म का एक बार देखते हैं कॉन्सेप्ट क्या है, मतलब कुछ ये जो फॉर्मूला क्वेश्चन है हमारे पास इसको सोल्व करके देखते हैं, ठीक है। तो हमें यहाँ पर मैच करना है R one R two theta theta two की वैल्यूज हमें यहाँ पर कैलकुलेट करनी है। सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखें इस प्रिज्म में बच्चों, तो यहाँ पर लाइट जो है इंसिडेंट हो रही है और इंसिडेंट होने के बाद वो रिफ्रैक्ट हो रही है। क्या हो रही है बच्चों? रिफ्रैक्ट हो रही है। और रिफ्रैक्शन, एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन कितना है? आर वन। जब ये लाइट इस सरफेस पर आ रही है, इस वाली सरफेस पर जब लाइट टच हो रही है बच्चों, तो यहाँ पर ये यहाँ से रिफ्लेक्ट हो रही है। क्या हो रही है यहाँ पर? टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है और वो एंगल है हमारे पास 35 डिग्री। मतलब ये अगर एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन है तो क्या ये आर टू जो है क्या वो एंगल ऑफ इंसिडेंट होगा? बिल्कुल होगा। और हम जानते हैं कि angle of incidence is equal to angle of reflection होता है। सिंस वी नो दैट, देखो ध्यान से, since we know angle of I बराबर एंगल ऑफ आर, एंड हमारे पास एंगल ऑफ आर जो है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन वो 35 डिग्री है, मीन्स एंगल ऑफ आई कितना हो जाएगा हमारे पास 35 डिग्री हो जाएगा। मीन्स आर टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी 35 डिग्री। पहला तो आ गया हमारा, क्या आया कि जो आर टू है वो कितना है हमारे पास 35 डिग्री है, एक तो आ गया हमारे पास। अब देखो आर टू मतलब क्यू, क्यू की वैल्यू 35 आ रही है हमारे पास, मतलब क्यू का आना चाहिए हमारे पास यहाँ पर 4, क्यू का क्या आना चाहिए 4 आना चाहिए। अब देखो क्यू का 4 हमें कहाँ मिल रहा है, क्यू का 4 एक तो हमें सी में मिल रहा है, एक हमें मिल रहा है डी में, मतलब ए और बी तो हमारे पास यहाँ पर गलत हो गए। अब हमें कहाँ चूज करना पड़ेगा, सी और डी में से कोई एक ऑप्शन करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं, हमें बच्चों यहाँ पर आर वन भी निकालना है। देखो हम जानते हैं प्रिज्म के लिए अगर मैं बात करूँ तो हम जानते हैं कि एंगल ऑफ ए बराबर हम यहाँ पर जानते हैं कि एंगल ऑफ ए बराबर जो कि प्रिज्म एंगल होता है R one plus R two होता है, राइट। ये फॉर्मूला हम जानते हैं। ये आर वन आर टू क्या है, वो एंगल्स है जो हमने अभी यहाँ पर ये वाले एंगल्स हैं, ये आर वन एंड ये आर टू, ओके, ये आर वन आर टू है। एंगल ए हमें गिवन है ये वाला, ठीक है, एंगल ए सिक्सटी डिग्री हमें गिवन है बच्चों यहाँ पर। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, sixty degree is equals to R one plus thirty five degree. So R one जो होगा वो हमें मिल जाएगा यहाँ से sixty minus thirty five degree, means R one हमारे पास आ जाएगा ट्वेंटी फाइव डिग्री। बोलो भाई क्लियर है क्या इतनी बात? आर वन कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। अच्छा, अब अगर आर वन हमारे पास ट्वेंटी फाइव आ गया है, means R one twenty five degree आ गया, मतलब पी का फर्स्ट सही है। पी का फर्स्ट कहाँ गिवन है, यहाँ पर गिवन है, और यहाँ पर पी का फर्स्ट मतलब ये भी हो गया हमारे पास फॉल्स। तो अगर हम यहाँ पर ऐसे चेक करें तो हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो एकदम करेक्ट ऑप्शन होगा। बट हम यहाँ पर थीटा वन एंड थीटा टू भी कैलकुलेट करेंगे क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है। तो चलो एक बार हम बात करते हैं यहाँ पर थीटा टू की, है ना। अच्छा, थीटा वन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बच्चों, यहाँ पर हम स्नेल्स लॉ यूज़ करेंगे। पहले हम थीटा टू की बात कर लेते हैं। अगर हम यहाँ पर थीटा टू की बात करें तो देखो ट्रायंगल बन रहा है, प्रिज्म का एक सरफेस है, ट्रायंगल है, कितना होता है डिग्री, जो सम होता है इनका वो कितना होता है 180 डिग्री होता है। ये 60 है, 60 है, ये एंगल थीटा टू है। तो मतलब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो कितना आ जाएगा, ये हमें यहाँ से मिल जाएगा 60 degree plus 60 degree plus theta two is equals to 180 degree, और हमें यहाँ से मिल जाएगा थीटा टू बराबर 60 डिग्री, राइट। तो थीटा टू हमारे पास आ जाएगा 60 डिग्री। क्या थीटा टू सिक्सटी डिग्री में है क्या? हाँ बिल्कुल है साहब, थीटा टू सिक्सटी डिग्री, ठीक है। ये देखो आर का थर्ड आ रहा है, एक मिनट रुको, एस का, एस का थर्ड आ रहा है हमारे पास यहाँ पर, है ना। अब हमें क्या निकालना है, थीटा वन निकालना है सिर्फ और सिर्फ। देखो थीटा वन निकालने के लिए बच्चों हम यहाँ पर स्नेल्स लॉ यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, स्नेल्स लॉ यूज करेंगे, है ना। From Snell's law, Snell's law क्या कहता है, mu one sine I is equals to mu two sine R, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पर पहली रिफ्रैक्टिंग सरफेस की बात करेंगे जो कि ये वाली है रिफ्रैक्टिंग सरफेस, ठीक है। पहले हम इस वाले सरफेस की बात करेंगे, ये फर्स्ट सरफेस है और सेकंड डिफ्रैक्शन यहाँ पे हो रहा है, ये सेकंड डिफ्रैक्शन सरफेस है, ठीक है। तो पहले हम इसकी बात अगर करें तो ये है हमारे पास मीडियम एयर और ये मीडियम है हमारे पास यहाँ पर ग्लास, ठीक है भाई। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, हम यहाँ पर लिखेंगे mu of G sine I कितना है, थर्टी डिग्री है, is equals to mu of prism sine twenty five degree, right.
अच्छा, अब यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, sine thirty divided by sine twenty five बराबर mu of prism upon refractive index of G, और इससे हम लिख सकते हैं refractive index of prism with respect to air, ठीक है। एक मिनट रुक जाओ बच्चों, मैंने थोड़ा सा यहाँ पर एक मिनट प्रिज्म में यहाँ पर जो हमने ये म्यू जी लिया है और म्यू पी लिया है, इसमें थोड़ा सा उलटफेर है। वो उलटफेर क्या है, वो उलटफेर ये है कि यहाँ पर हम लेंगे एयर, म्यू ऑफ ए, ठीक है, ये एयर है, ये ग्लास है, तो ये म्यू ऑफ जी हो जाएगा और ये म्यू ऑफ जी होगा, ये म्यू ऑफ एयर होगा, ठीक है, और ये हो जाएगा refractive index of glass with respect to air हो जाएगा, ओके, म्यू जी ए हो जाएगा। अच्छा, इसको हम दे देंगे इक्वेशन नंबर वन, राइट, समझ में आ गई इतनी बात। अच्छा, अब अगर हम इसकी बात करें यहाँ पर, तो यहाँ पर ध्यान से देखना, यहाँ पर ये होगा हमारे पास एंगल ऑफ इमरजेंट, और ये वाला जो एंगल होगा बच्चों, ये एंगल हमारे पास होगा, देखो नॉर्मल से जो एंगल बन रहा है, ये एंगल होगा हमारे पास एंगल ऑफ इंसिडेंस, बट हमारे पास इसकी वैल्यू नहीं है, कोई बात नहीं, हम निकाल सकते हैं। अगर हम इसको ध्यान से देखें, अगर ये 35 डिग्री है तो ये कितना होगा, ये होगा हमारे पास यहाँ पर 55 डिग्री, राइट, कितना होगा 55। अब ये एक पूरा ट्रायंगल है तो ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, ये एंगल हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर 65 डिग्री। अरे 180 डिग्री होता है ना सम, तो अगर इसको एंगल 1 मानूं तो या थीटा मानूं तो थीटा प्लस 60 प्लस 55 बराबर 180 डिग्री, ठीक है। तो अगर हम इसको कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ पर हमारे पास आएगा 65 डिग्री। अब ये पूरा एंगल हमारे पास, ध्यान से देखना, मैं इसको थोड़ा जूम करके बना रहा हूँ ये वाले एंगल को, ये कुछ ऐसा है बच्चों हमारे पास, ये लाइट है हमारे पास, ठीक है, ये एंगल मेरे पास आ गया 65 डिग्री और मुझे ये वाला एंगल निकालना है एंगल ऑफ आई, ये एंगल होता है पूरा 90 डिग्री, ठीक, तो 90 equals to 65 plus angle I आ जाएगा, एंगल आई मेरे पास आएगा 90 माइनस 65 मीन्स ये मेरे पास आ जाएगा 25 डिग्री, कितना आएगा 25 डिग्री आ जाएगा ये वाला एंगल। आई होप आपको दिख रहा होगा कितना आएगा, 25 डिग्री आएगा बच्चों। तो यहाँ पर ये वाला एंगल मुझे कितना मिलेगा 25 डिग्री, मतलब यहाँ पर सेकंड रिफ्रैक्टिंग सरफेस के लिए एंगल ऑफ आई कितना है 25 डिग्री। हमें थीटा वन निकालना है बच्चों अब, तो देखो फॉर, uh, सॉरी, फॉर सेकंड सरफेस, अगर हम सेकंड सरफेस के लिए बात करेंगे बच्चों तो वापस वही लगाएंगे mu one sine I is equals to mu two sine R. यहाँ पर क्या आ जाएगा, म्यू वन क्या है, म्यू ऑफ ग्लास, मतलब refractive index of glass, sine I कितना है sine 25 is equals to mu of air और साइन थीटा वन। अब हमें क्या निकालना है, देखो ध्यान से, यहाँ से निकल जाएगा sine 25 by sine theta one बराबर mu of A upon mu of G. अब देखो ये mu of A mu of G को हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिखेंगे refractive index of air with respect to glass, ऐसे हम इसको लिख सकते हैं। और अगर हम इसको ऐसे लिख सकते हैं तो हम जानते हैं कि mu of A G is equals to one upon mu of G A, और यहाँ से हमें मिल जाएगा। अब देखो इसकी वैल्यू इसके बराबर होती है तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं sine 25 degree by sine theta one बराबर साइन वन अपॉन ये, मतलब हम ये वाली इक्वेशन लिखेंगे अब, ठीक है। थोड़ा सा I know थोड़ा सा मैसी हो रहा है बच्चों आप लोगों के लिए, बट समझने की कोशिश करना। इसको इन्वर्स करेंगे तो साइन 25 ऊपर आ जाएगा, साइन 30 नीचे आ जाएगा, तो साइन 25 अपॉन साइन 30 यहाँ पर आएगा और हमें यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमें यहाँ से मिलेगा साइन थीटा वन बराबर sine thirty degree and theta one बराबर मिलेगा हमें 30 डिग्री। ये इसका पूरा करेक्ट सॉल्यूशन है बच्चों के थीटा वन थर्टी डिग्री कैसे आया। स्नेल्स लॉ यूज़ करेंगे हम यहाँ पर, ठीक है। समझ में आ गया आप लोगों को? थोड़ा सा ट्रिग्नोमेट्री लेके चलेंगे साथ में भाई, ट्रिग्नोमेट्री अगर कमज़ोर है तो उसको, अ, अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर लें, ट्रिग्नोमेट्री के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। मैथ्स अच्छी होगी तो ये वाले न्यूमेरिकल्स हम काफ़ी आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। स्नेल्स लॉ हमने पढ़ा था चैप्टर में। चलो भाई आगे बढ़ें क्या, I hope आपको ये लो, ये जो है समझ में आ गया हमारे पास, ठीक है। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का पूरा कॉन्सेप्ट था यहाँ पर। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा हाँ, एक बार और बच्चों, अगर हम ऑप्शन चेक करें यहाँ पर तो एस का देखो आर का सेकंड आ रहा है हमारे पास यहाँ पर, आर का हमारे पास यहाँ पर सेकंड आ रहा है भाई। अच्छा आर का सेकंड आ रहा है, ये आर का मेरे पास सेकंड आ गया, मीन्स थर्टी डिग्री। थीटा वन कितना है हमारे पास यहाँ पर थर्टी डिग्री है, मीन्स ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारे पास यहाँ पर एकदम करेक्ट होगा बच्चों। ओके चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम। चलो भाई ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन था और ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है हमारे पास, लॉजिकल क्वेश्चन है। Small cube, a small cubical object is placed between the center of curvature and focus of the concave mirror as shown in the given figure. हमें यहाँ पर बताना है कि कौन सा डायग्राम जो है वो एकदम करेक्ट है। देखो बच्चों मेरी बात सुनो, अगर हम कॉनकेव मिरर की बात करें तो भाई केसेस सारे याद कर लेना। कॉनकेव मिरर में क्या होता है, हम जानते हैं कि जो कॉनकेव मिरर होता है उसमें जैसे जैसे हम ऑब्जेक्ट को मिरर के पास लाते जाते हैं, जो हमारी इमेज होती है वो धीरे धीरे तो बड़ी होती जाती है एंड साथ ही साथ दूर जाती जाती है मिरर से। क्लियर है इतनी बात? ऑब्जेक्ट के जितना मिरर ऑब्जेक्ट मिरर के जितना पास जाता जाएगा इमेज उतनी ही मिरर से दूर जाती जाएगी, साथ ही साथ बड़ी भी होती जाएगी। ये हमने ऑब्जर्व करा था और जब मैंने क्लास में पढ़ाया था तो वहाँ पर भी मैंने इस बात को बताया था। ठीक है बच्चों, अब मेरी बात समझना ध्यान से। ये यहाँ पर है, ठीक है, इसको हम अगर सरफेस नाम दे दें A B C and D, तो यहाँ पर देखो जो इमेज बनेगी वो कैसे बनेगी, जो सी डी वाली जो इमेज है वो इन्वर्टेड बनेगी कुछ ऐसी और बड़ी बनेगी, है ना। जैसे जैसे हम पास आते जाएंगे इमेज बड़ी बनती जाएगी, तो ये वाली इमेज हम मान के चल सकते हैं, तो ये वाली एंड सेकेंड इज ये वाली, ये दोनों सही हो सकती है और एक इसकी, ठीक है। तो मतलब ये बात तो साफ हो गई कि बी एंड डी में से कोई एक ऑप्शन जो होगा हमारा सही होगा। अब इनमें से करेक्ट कौन सा है, तो देखो बच्चों ये जो मैग्निफिकेशन हो रहा है हमारा, ये मैग्निफिकेशन यहाँ पे अगर हम देखें तो लीनियर हो रहा है। कैसा हो रहा है? लीनियर, बट ये लीनियर नहीं होता, ये हाइपरबॉलिक, अ, जो शेप होती है उसमें होता है, ठीक है। तो ये वाला जो ऑप्शन होगा ये हमारा यहाँ पर आके फॉल्स हो जाएगा, क्योंकि मैग्निफिकेशन जो होता है वो लीनियरली नहीं होता। अगर पोल यहाँ पर होगा, सॉरी ऑब्जेक्ट जो होगा वो फोकस पर होगा, तो मिरर कहाँ, इमेज कहाँ बनेगी, इन्फाइनाइट पे बनेगी, और वो लीनियर हमें नहीं दिखती है, वो कर्व शेप में दिखती है। तो इसीलिए जो यहाँ पे कर्व आ रहा है वो एकदम करेक्ट है, मीन्स ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो एकदम करेक्ट होगा कि अगर ऑब्जेक्ट सी और एफ के बीच में रखा है तो वो कुछ हमें यहाँ पर ऐसा दिखाई देगा, ठीक है, कर्व में हमें यहाँ पर वो दिखाई देगा। तो इसका ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारे पास एकदम करेक्ट आंसर होगा। क्लियर इतनी बात? आगे बढ़े, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास? नेक्स्ट क्वेश्चन है, the diagram shows a ray of light reflected at a plane mirror, which pair of the angle of incidence and angle of reflection is correct. हम एक डायग्राम गिवन है बच्चों, आप लोगों को दिख रहा होगा, ये तो बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, चलो आप करो जल्दी से, जल्दी करो इस क्वेश्चन को, मुझे बताओ इसका आंसर क्या है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर हमें एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के लिए एकदम करेक्ट पेयर जो है वो चूज करना है। आप लोग करो, मैं समझा रहा हूँ, जिन बच्चों को नहीं आया वो मेरी बात सुने ध्यान से, जिनको समझ में आता है न्यूमेरिकल वो सेल्फ ट्राई करें जल्दी से। हमें यहाँ पर एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन निकालना है। पहली बात तो हम ये जानते हैं कि एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन जो होते हैं दोनों सेम होते हैं, ठीक है। तो 30 डिग्री 30 डिग्री ये हो सकता है, 30 डिग्री 60 डिग्री ये नहीं हो सकता भाई, क्योंकि सेम होते हैं। ये 60 ये 30 ये भी पॉसिबल नहीं है, या तो 60 60 होगा, देखो ये 60 60 है तो ये भी सही हो सकता है। मीन्स, अ, बी और सी तो देखते ही हमें यहाँ पर मालूम हो गया कि भाई ये तो गलत हो गए। अब सही कौन हो सकता है, ए और डी। चलो एक बार ट्राई करते हैं, देखते हैं। अब देखो यहाँ पर हमें Glen's angle of incidence given है, है ना। ग्लेंस एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, ये वो एंगल होता है जो लाइट रे सरफेस से बनाती है। एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, जब एक लाइट रे किसी सरफेस पर इंसिडेंट होती है तो वो नॉर्मल से जिस एंगल पर इंसिडेंट होती है उसे हम बोलते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंस। मतलब अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये होगा हमारे पास एंगल ऑफ इंसिडेंस और ये होगा हमारे पास एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। क्या करेक्ट है क्या इतनी बात? अब ये वाला एंगल कितना होगा, देखो हम जानते हैं ये नॉर्मल है, मीन्स ये कितना होगा, 90 डिग्री होगा, राइट। मीन्स हम यहाँ पर लिख सकते हैं ना कि 60 degree plus angle of I बराबर 90 degree, means angle of I बराबर क्या होगा भाई, 90 माइनस सिक्सटी होगा, मीन्स एंगल ऑफ आई कितना हो जाएगा हमारे पास यहाँ पर 30 डिग्री हो जाएगा। बोलो क्लियर है क्या इतनी बात? और अगर एंगल ऑफ आई बराबर 30 डिग्री है तो एंगल ऑफ आर कितना हो जाएगा, एंगल ऑफ आर भी होगा वो हमारे पास हो जाएगा यहाँ पर 30 डिग्री। बोलो समझ में आ गया क्या? कोई दिक्कत हो तो बताओ। इजी है। मीन्स पेयर कौन से आ गए, 30 डिग्री के आ गए। कौन सा ऑप्शन सही होगा, option number A is correct. ये तो हमारे पास फॉल्स होंगे, ठीक है, ये भी गलत होगा भाई। ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारे पास एकदम करेक्ट होगा। इजी था क्वेश्चन, है ना। ये कौन सा ईयर में आया हुआ है हमारे पास, NSO 2020 में आया हुआ है भाई। इजी क्वेश्चन है ये भी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास। ये थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है बच्चों, प्लेन मिरर पर है। इसका जो कॉन्सेप्ट है वो समझ लेना। अगर कॉन्सेप्ट समझ लिया न्यूमेरिकल आसानी से कर लोगे, अगर कॉन्सेप्ट में आज वीक रह गए तो फिर न्यूमेरिकल मुश्किल है, ठीक है। ये 2019 में आया हुआ क्वेश्चन NSO होगा। एक बार देखते हैं कैसे हो रहा है, ठीक है। अच्छा, हमें यहाँ पर क्या निकालना है, हमें यहाँ पर गिवन है, एक मिरर गिवन है जिसकी जो लेंथ है वो डी है, वर्टिकल लेंथ उसकी डी है। उसके बाद हमें गिवन है कि एक ऑब्जेक्ट है एस ऑब्जेक्ट जो इससे एल डिस्टेंस पर रखा हुआ है, और इसके बाद हमें यहाँ पर गिवन है कि a man walks in front of the mirror, एक मैन है जो इस मिरर के पैरेलल चलता है जिसकी डिस्टेंस टू एल है। हमें ये बताना है कि इस पर्सन को इस एस की इमेज कहाँ तक दिखेगी, किस डिस्टेंस तक दिखेगी। समझ में आ गया क्वेश्चन? एक मिरर है, मिरर से एल डिस्टेंस पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और मिरर से टू एल डिस्टेंस पर एक पर्सन मिरर के पैरेलल चल रहा है। हमें बताना है कि इस पर्सन को कितनी डिस्टेंस तक इस एस की इमेज जो है वो दिखाई देगी। समझ में आ गया? अब देखो प्लेन मिरर का क्वेश्चन है, काफ़ी इजी है अगर हम इसको कॉन्सेप्ट वाइज लेके चलें तो। सबसे पहले इसको सॉल्व करने के लिए हमें इसका डायग्राम बनाना पड़ेगा। डायग्राम कैसे बनेगा एक बार हम वो देखते हैं भाई। मान लो सबसे पहले कि ये हमारे पास यहाँ पर एक मिरर है, ओके, और ये हमारे पास ऑब्जेक्ट रखा हुआ है एस, ये हमारे पास ऑब्जेक्ट रखा हुआ है एस। अच्छा, अब इसकी इमेज बनाएंगे अगर हम, तो इसकी इमेज कैसे बनेगी? सबसे पहले यहाँ पर इंसिडेंट होगी लाइट रे, और एक लाइट रे यहाँ पर इंसिडेंट होगी, उसके बाद कुछ यहाँ पर इसकी इमेज बन जाएगी एस डैश। बोलो क्लियर है क्या इतनी बात, है ना? ये डिस्टेंस हमारे पास डी है। अब एक पर्सन, ये डिस्टेंस हमारे पास यहाँ पर एल है, और एक पर्सन यहाँ से टू एल डिस्टेंस पर है जो पैरेलल, सॉरी पर सॉरी इसके पैरेलल चल रहा है। तो देखो ये लाइट रे कुछ ऐसे जाते हुए दिखेंगी और यहाँ पर ये कुछ ऐसे जाएंगे, यहाँ तक जाएंगे भाई, ठीक है।
अब देखो हमें क्या करना है, हमें ये डिस्टेंस निकालनी है कि ये डिस्टेंस पूरी कितनी होगी, राइट। अब अगर हम ध्यान से देखें तो लेट सपोज ये डिस्टेंस डी बाई टू है, मतलब अगर ये डी है तो ये डी बाई टू होगी क्योंकि ये बीचों बीच रखा हुआ है, और ये जो डिस्टेंस है ये भी कितनी होगी भाई, ये भी यहाँ से होगी डी बाई टू। मान लो जो डिस्टेंस है ये हमारे पास है यहाँ पर एक्स, कितनी डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस है हमारे पास यहाँ पर एक्स। अब अगर ये डिस्टेंस एक्स है तो थोड़ा सा हम यहाँ पर लगाएंगे ट्रिग्नोमेट्री। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा नेमिंग कर देते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा। अगर मैं इसको नेमिंग करूँ तो ये एस है, है ना, ये एस है, इसको मैंने नाम एस डैश दे दिया है। अब ये मान लेते हैं पॉइंट ए, पॉइंट बी, ये पॉइंट मेरा सी है, ये पॉइंट ई हो जाएगा, ये एफ, ये पॉइंट जी, एच और आई। ठीक, कोई दिक्कत यहाँ पर? इस एस को मैं थोड़ा सा यहाँ लिख देता हूँ, एक मिनट रुको, थोड़ी सी दिक्कत हमें इस एस में आ रही है और इस लाइन में आ रही है, हम इसको थोड़ा सा करेक्ट करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे हम एस, पहले इसको ऐसे मिलाएंगे और यहाँ पे लिख देंगे हम यहाँ पर एस, एक अच्छा सा एस लिख दिया हमने। आई थिंक अब थोड़ा सा सही लग रहा है, है ना। थोड़ा सा डायग्राम हमारा गड़बड़ हो गया था भाई, ड्राइंग मेरी थोड़ी सी कच्ची है, बाकी सब भन्नाट है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर हम ये वाली लाइन खींच देते हैं एक, भाई डायग्राम का थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर लेना, ठीक है, अदरवाइज और कोई दिक्कत नहीं है। हाँ तो चलो अब समझते हैं। अब देखो हमें ये x फाइंड करनी है, अगर हमने जितनी x ये है ये भी उतनी ही x होगी हमारे पास। अगर हमने x निकाल लिया तो हमारा सारा काम क्लियर हो जाएगा। X निकालना है बस। अब x के लिए वापस से क्या करेंगे, ट्रिग्नोमेट्री लगाएंगे साहब। कैसे लगाएंगे ध्यान से देखो, हमें यहाँ पर दो ट्रायंगल दिख रहे हैं, ये देखो हमें यहाँ पर दो ट्रायंगल दिख रहे हैं। एक ट्रायंगल हमारे पास है एस डैश सी ए, एक ट्रायंगल है एस डैश सी ए, ये सिमिलर होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा ट्रायंगल ए एफ ई के, ए एफ और ई के। और अगर ऐसा है कि अगर ये सिमिलर है, अच्छा ये डिस्टेंस हमारे पास कितनी है, ये डिस्टेंस मेरे पास एल है भाई, ठीक है, तो ये भी एल होगी क्योंकि हम जानते हैं प्लेन मिरर में जो इमेज बनती है वो सेम डिस्टेंस पे बनती है जिस डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट, और एकदम बिहाइंड द मिरर बनती है। याद रखना प्लेन मिरर में जो इमेज बनेगी वो बिहाइंड द मिरर बनेगी और उतने ही डिस्टेंस पे बनेगी कि जितने डिस्टेंस पर हमारा ऑब्जेक्ट है। चलो भाई अब अगर हम यहाँ से स्टार्ट करें वापस से, तो यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर हमें मिलेगा, क्या मिलेगा, ए सी अपॉन, या ऐसे लिखते हैं E F upon A E C, E F upon A C is equals to, हमें यहाँ पर मिल जाएगा, ई एफ लिया था हमने तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा ए एफ divided by S dash C, ठीक है। अच्छा, ये डिस्टेंस अगर ये डी है तो ये कितनी है, डी बाई टू है हमारे पास, ठीक है। तो हमें यहाँ से मिल जाएगा x divided by D by two is equals to A F L upon, अच्छा ट्वाइस ऑफ एल आएगा, ट्वाइस ऑफ एल अपॉन ये कितना है हमारे पास, एल आ जाएगा। तो एल से तो एल कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एक्स बराबर मेरे पास आ जाएगा यहाँ पर डी। क्या आ गया, एक्स बराबर मेरे पास यहाँ पर आ गया डी। सारा खेल जो है वो डायग्राम का था और एक छोटे से कॉन्सेप्ट का था, ट्रिग्नोमेट्री का था। अगर ये आ जाता तो आपको ये न्यूमेरिकल भी आ जाता, है ना। सीख लेना इसको, याद कर लेना, अच्छे से समझना। एक्स बराबर क्या आ गया मेरे पास, डी आ गया, मतलब ये डिस्टेंस कितनी है, डी। अब अगर ये डिस्टेंस डी है मेरे पास तो जाहिर सी बात है डिस्टेंस में कितना होगा, डी होगा, ठीक है। समझ में आ रहा है ना डी कैसा आया। अरे इसको मैं ऐसा लिखा इधर, एक्स बराबर two into D by two, two से टू कैंसिल आउट, तो एक्स बराबर डी आ गया, ठीक है साहब। तो टोटल डिस्टेंस कितनी आ जाएगी, X D plus D by two plus D by two plus D, तो कितना आ जाएगा हमारे पास यहाँ पर थ्री डी। कितना आ गया हमारे पास यहाँ पर, थ्री डी आ गया। मतलब जो डिस्टेंस है वो कितनी होगी हमारे पास यहाँ पर, three D. Option number D जो होगा वो एकदम करेक्ट होगा हमारे पास यहाँ पर। समझ में आ गया, इजी कॉन्सेप्ट था, बस ट्रिग्नोमेट्री आनी चाहिए, दैट्स इट, और कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब point source of light as placed. अच्छा देखो 2020 में वापस से एक क्वेश्चन आया है जो सेम टू सेम वैसा ही क्वेश्चन है जो हमने अभी जस्ट करा था। डिफरेंस क्या है, थोड़ा सा यहाँ पर बस डायग्राम में लेबिंग, अ, लेबल जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट है, जो नंबर्स हैं वो डिफरेंट हैं, बाकी पूरा सेम है। वहाँ पर वेरिएबल्स थे, यहाँ पर कांस्टेंट है, मतलब वहाँ पर एल टू एल था, यहाँ पर वन मीटर टू मीटर है, देख रहे हो, ये भी टू मीटर है, बहुत लगभग लगभग सेम है। चलो हमारी प्रैक्टिस ही हो जाएगी इससे। वापस से इसको सॉल्व करते हैं। क्या कह रहा है उस क्वेश्चन में, सेम बातें कह रहा है कि एक मिरर है जिसकी लेंथ टू मीटर है, यहाँ से एक मीटर की डिस्टेंस पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, इस मिरर से दो मीटर की डिस्टेंस पर एक पर्सन पैरेलल चलता है मिरर के। हमें पता लगाना है कि वो कितनी डिस्टेंस तक उसको इस ऑब्जेक्ट की जो है वो इमेज दिखाई देगी। चलो देखते हैं, ठीक है। वापस एक बार डायग्राम बनाएंगे, है ना, और मैं कोशिश करूँगा कि इस बार डायग्राम जो है वो थोड़ा सा अच्छा बनाऊँ, है ना। चलो ठीक है, सबसे पहले हम बनाते हैं मिरर। तो लेट्स सपोज ये मेरा हो गया यहाँ पर मिरर, ठीक है। आ, एक मिनट रुको, ये मैंने बना दिया भाई साहब एक हमारे पास एक अच्छा सा मिरर, ठीक है। अब ये मेरा मिरर बन गया। मिरर बनने के बाद यहाँ पर लाइट रे एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है एस, इसके बीचों बीच रखा हुआ है ऑब्जेक्ट एस, और इससे इसकी जो लाइट रे है वो हम येलो से बनाएंगे, थोड़ा सा अच्छा बनाते हैं, है ना। और जल्दी आ जा भाई। इससे कुछ डिस्टेंस पर एक ऑब्जेक्ट जो है वो पैरेलल मूव कर रहा है, ठीक। अब देखना ध्यान से, होगा क्या, लाइट रे जाएगी यहाँ से, एस से निकलेगी कुछ ऐसे, और यहाँ से जाएगी लाइट रे कुछ ऐसे। एक मिनट रुको भाई, चलो लाइट रे गई, उसके बाद ये लाइट रेस कुछ ऐसे जाएंगी और यहाँ पर जो है हमारा ऑब्जेक्ट बनाएंगी। ये ऑब्जेक्ट है हमारे पास यहाँ पर एस डैश, एस डैश। उसके बाद ये लाइट रे कुछ ऐसे जाएंगी, यहाँ से ये ऐसे जाएंगी, राइट। अब देखो, अब हम पूरा करेंगे काम यहाँ पर वाइट से, ठीक है। वाइट से क्या काम करेंगे हम यहाँ पर, ये हमारे पास ऑब्जेक्ट एस था, ये एस डैश आ गया है, और ये एस डैश आने के बाद हम यहाँ पर लेते हैं। अब देखना भाई ध्यान से, यहाँ पर हम इसको बनाएंगे कुछ ऐसा, ये यहाँ पर एकदम बराबर होंगी लाइन, ओके। चलो भाई नेमिंग करते हैं। इसको मैंने नाम दिया पी क्यू, ये वाला पॉइंट क्यू है, ये वाला पॉइंट मेरे पास आर है, पी क्यू आर, अच्छा एस तो हमारे पास है ही सही, टी यू वी डब्ल्यू और एक्स। मैं इस बार डायग्राम थोड़ा आराम आराम से बना रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर सारा खेल डायग्राम का ही है, प्लीज़ एक बार समझना ध्यान से। अब देखो हमें क्या दे रखा है, हमें ये डिस्टेंस वन मीटर दे रखी है। यहाँ पे लिखता हूँ मैं, है ना, यहाँ पे हमें क्यू एस जो है वो वन मीटर गिवन है, ठीक है, क्यू एस वन मीटर है, तो एस डैश क्यू भी कितना हो जाएगा, ये भी हमें यहाँ पर टू मीटर गिवन हो जाएगा, ओके सॉरी वन मीटर आ जाएगा। ये कितना आ जाएगा हमारे पास, ये हमारे पास यहाँ पर आ जाएगा वन मीटर। उसके बाद हमें क्यू वी जो है, क्यू वी कितना होगा, क्यू वी हमारे पास यहाँ पर टू मीटर गिवन है। अगर क्यू वी टू मीटर है तो पी यू भी हमारे पास टू मीटर आएगा और आर डब्ल्यू भी हमारे पास यहाँ पर टू मीटर आएगा। बोलो आएगा नहीं आएगा? अच्छा हमारे पास पी आर वन मीटर है, एक मिनट रुको, क्यू एस क्या लिखा हमने यहाँ पर, हाँ, और साथ ही साथ पी आर कितना है, पी आर की अगर मैं बात करूँ यहाँ पर तो ये दो मीटर है हमारे पास, ठीक है भाई, ये दो मीटर है हमारे पास, है ना। पी आर दो मीटर है, पी आर अगर मेरे पास दो मीटर है तो पी क्यू कितना हो जाएगा, पी क्यू वन मीटर हो जाएगा, और क्यू आर कितना हो जाएगा, ये भी मेरे पास यहाँ पर वन मीटर हो जाएगा। हमें फाइंड क्या करना है, we have to find T X, T X की डिस्टेंस जो है लेंथ हमें फाइंड करनी है। हमें ये दे रखा है कितना, ये हमें दे रखा है वन मीटर, और ये भी हमारे पास होगा वन मीटर। ये हमें फाइंड करना है। लेट सपोज ये हमारे पास एक्स है, आ, एक मीटर को एक्स हम इसको नहीं ले सकते क्योंकि एक्स हमने यहाँ पर ऑलरेडी ले रखा है, तो हम इसको वाई मान लेते हैं। क्या मानेंगे हम, इसे मानेंगे वाई। मान लो ये वाई है और ये भी हमारे पास लेंथ वाई मीटर है, ठीक है, ये वाई मीटर और वाई मीटर, ये हमें यहाँ पर फाइंड करना है। तो कैसे करेंगे, इन ट्राइंगल सॉल्यूशन देखना भाई, in triangle P S dash Q P, S dash Q P ये सिमिलर होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा पी यू टी के, पी यू टी के। और अगर ऐसा है तो हमें यहाँ से क्या मिल जाएगा, दोनों अगर हम ट्रायंगल को ध्यान से देंगे तो हमें यहाँ पर मिलेगा T U divided by P Q is equals to P U divided by S dash Q. क्या इनकी वैल्यूज हमें गिवन है क्या? देखो ध्यान से हमने निकाली है। टी यू कहाँ है, T U, T U, T U की वैल्यू है क्या हमारे पास, वाई मीटर, तो ये हो गया हमारे पास वाई लिख दिया हमने। उसके बाद पी क्यू, क्या पी क्यू की वैल्यू ये दी हमारे पास, पी क्यू कितना है, वन मीटर है पी क्यू, तो हमने लिख दिया वन मीटर बराबर पी यू कितना है, पी यू हमारे पास है टू मीटर है या नहीं है, ये रहा टू मीटर, ये हमने लिख दिया यहाँ पे two metre divided by S dash Q, S dash Q कितना है हमारे पास यहाँ पर, ये भी वन मीटर है, ठीक है। तो मेरे पास वाई बराबर कितना आ गया, टू मीटर आ गया। बोलो हाँ या ना, आ गया टू मीटर। अब देखो ये टू मीटर है, ये टू मीटर है, ये वन मीटर है, तो टी एक्स हमें निकालना था, तो टी एक्स बराबर क्या आ जाएगा, T U plus U V plus V W plus W X. तो टी एक्स हमें यहाँ से मिल जाएगा दो प्लस एक प्लस एक प्लस दो, मीन्स टी एक्स जो होगा वो हमें मिलेगा छः मीटर का। समझ में आ गया क्या?
वहाँ पर भी देख याद करो थ्री डी आ रहा था, डी क्या था, डी हमारे पास था मिरर की, है ना, और ये हमारे पास कितनी थी, टू थी। ये कितना था, पी आर हमारे पास यहाँ पर टू मीटर था, तो थ्री इंटू टू करेंगे थ्री डी, सिक्स मीटर आता है आंसर, है ना भाई, ध्यान रखना। तो आई होप अब आपको ये समझ में आ गया होगा अच्छे से, क्योंकि हमने सेम पैटर्न पे दो न्यूमेरिकल कर लिए हैं, है ना। तो अगर हम ऑप्शन की बात करें तो छः मीटर ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो एकदम करेक्ट होगा हमारा, ठीक है। चलो भाई अगर हम इसकी बात करें तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो एकदम करेक्ट होगा, छः मीटर। समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास यहाँ पर, a light ray travels from medium X to medium Z as shown in the, uh, as shown, which of the following is a true regarding the refractive index of the media. देखो भाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स से क्वेश्चन आ रहे हैं अच्छे अच्छे ना, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स टॉपिक अच्छे से कर लेना। मीडियम एक्स से मीडियम वाई में जा रही है, हम जानते हैं जब लाइट रे डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम में जाती है, जब डेंसर से रेयर में जाती है तो नॉर्मल से दूर हटती है। उसके बाद जब रेयर मीडियम से डेंसर मीडियम में जाती है तो नॉर्मल की तरफ जाती है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पर डायग्राम बनाएं, थोड़ा सा देखें इसी डायग्राम में, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है एकदम। तो ये नॉर्मल रहेगा हमारे पास, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये नॉर्मल से दूर की तरफ जा रही है, मतलब ये डेंसर मीडियम है, और ये कैसा मीडियम है, ये डेंसर मीडियम है, और ये कैसा है, रेयर, ठीक है। उसके बाद जब ये वा-, अच्छा यहाँ पे तो जाए नहीं, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो रहा है, मतलब ये सबसे रेयर मीडियम हो जाएगा, तो जेड सौ सबसे एंड में आएगा भाई, ठीक है। तो जेड सबसे एंड में तो यहाँ आ रहा है और यहाँ पे आ रहा है, इन दोनों में से कोई एक होगा। अच्छा जब ये वापस से ध्यान से देखना, जब ये वापस से रेयर मीडियम से डेंसर में जा रही है तो नॉर्मल की तरफ बैंड हो रही है, मतलब एक्स तो डेंसर मीडियम ही है, तो मतलब एक्स डेंसर होगा सबसे ज़्यादा, फिर वाई होगा, फिर जेड होगा। Option number A is correct. ये तो बहुत इजी क्वेश्चन था, आई होप आपको भी आ गया होगा और समझ में भी आ गया होगा, ठीक है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Read the given statements and select the correct option. हमें यहाँ पर दो स्टेटमेंट गिवन है, उनको पढ़ना है और उनमें से करेक्ट जो ऑप्शन है उनको हमें यहाँ पर मैच करना है। देखते हैं क्या है। Concave mirror are used in torches and car headlights, ठीक है। स्टेटमेंट नंबर वन कह रहा है कि हम, अ, टॉर्च एंड कार में हेडलाइट में कॉन्केव मिरर यूज करते हैं। एंड स्टेटमेंट नंबर टू है कि concave mirrors are converts the light of the bulb and torch. क्या हो गया भाई, चलो ठीक है।
चलो भाई, आप में से कोई बोर तो नहीं हो रहा ना क्वेश्चंस में, इसीलिए शायद हमारा पैनल थोड़ा सा नाटक कर रहा है। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। हमें यहाँ पर गिवन है स्टेटमेंट नंबर वन कह रहा है कि कॉनकेव मिरर में जो है मतलब कार के हेडलाइट्स में टॉर्च में कॉनकेव मिरर यूज़ करते हैं। और स्टेटमेंट नंबर सेकंड हमें गिवन है कि कॉनकेव मिरर लाइट को कन्वर्ज करता है और एक पैरेलल बीम हमें बनाता है। क्या ये सही है क्या? हाँ जी बिल्कुल सही है। हम जानते हैं जो कॉनकेव मिरर होता है वो कन्वर्जिंग मिरर होता है, मतलब वो लाइट को कन्वर्ज करता है। जो कॉन्वेक्स मिरर होता है वो डाइवर्जिंग मिरर होता है, वो लाइट को डाइवर्ज करता है, है ना। कन्वर्ज कौन करता है? कॉनकेव मिरर कन्वर्ज करता है, ठीक है। अब देखना, समझना बात को ध्यान से यहाँ पर, तो क्या ये दोनों बात एकदम सही है कि हाँ बिल्कुल, जो स्टेटमेंट नंबर टू है, अब ये जो कॉनकेव मिरर होता है लाइट को कन्वर्ज तो करता है, पर इसको हम साथ ही साथ ही क्या करता है, एक बीम बनाता है। ये बीम हमें लाइट में जो मिरर्स होते हैं, सॉरी जो हमारे पास व्हीकल्स होते हैं या जो टॉर्च होता है, वो पैरेलल बीम हमें वहाँ पर कॉनकेव मिरर जो बना के देता है, तो एकदम करेक्ट है। तो स्टेटमेंट नंबर जो टू है, पहली बात तो ये कि स्टेटमेंट नंबर वन एकदम करेक्ट है और जो स्टेटमेंट नंबर टू है वो स्टेटमेंट नंबर वन का एकदम करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो यहाँ पे सही आंसर कौन सा होगा? Both statement number one and statement number two are the true and the statement number second is the correct explanation of the statement number one. ये हमने जब कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर पढ़े थे वहाँ पर काफ़ी अच्छे से समझा था। जब हमने मिरर पढ़ा था कॉनकेव मिरर, तो वहाँ पर हमने इसके यूजेस भी पढ़े थे और उन यूजेस में से ही देखो निकल के एक NSO 2020 में वो बहुत ही प्यारा से क्वेश्चन आया है, एकदम चॉकलेट प्रॉब्लम। अगर ये आप एग्जाम में आपकी आता तो आपको एकदम आना चाहिए था ये क्वेश्चन, वही ना, बहुत ईजी क्वेश्चन था, फ्री के नंबर थे एकदम, ठीक है। nso में क्वेश्चन हार्ड नहीं आते हैं, बट हाँ लॉजिकली आते हैं, क्वेश्चन को आपको समझना होगा। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर है so there is no need to worry. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which one of the following statement is correct about the real image? आइए इसका आया है भाई साहब, रियल इमेज है। Real image is always larger than the object. जरूरी नहीं है कि हमेशा रियल इमेज हमेशा लार्जर बने, जरूरी नहीं है। Plane mirror does not produce a real image, ये एकदम करेक्ट है भाई। प्लेन मिरर जो है वो हमेशा कैसी इमेज बनाता है? वर्चुअल इमेज बनाता है, क्योंकि प्लेन मिरर में इमेज हमेशा पर्दे के पीछे बनती है, मींस मिरर के पीछे बनती है, उसको हम कभी भी पर्दे पे या कर्टन पे नहीं ले सकते। ऐसी इमेज जिसको हम बोलते हैं वर्चुअल इमेज, है ना। रियल इमेज हम उन्हें बोलते हैं जिन्हें हम पर्दे पर शो कर सकते हैं, बट हम वर्चुअल इमेज को पर्दे पर शो नहीं कर पाते क्योंकि वो बनती ही कहाँ है, बिहाइंड द मिरर बनती है भाई। तो ये वाला एकदम करेक्ट होगा रियल इमेज के लिए। सेकंड दे रखा है real image can not be produced by the concave mirror, ये पॉसिबल है। जो रियल इमेज होती है वो कॉनकेव मिरर ही बनाता है। कब बनाता है? जब फोकस और पोल के बीच में हमारा ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है।
समझ में आ गया? नहीं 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 भाई, गलत बोल गया शायद मैं। Real image can not be produced by the concave mirror. Concave mirror mirror image बनाता तो है भाई, बनाता है, कई सारी बनाता है ना, है ना, सारी रियल इमेज बनती है भाई, एक को छोड़कर। चलो ऑल ऑफ दीज ये भी फॉल्स होगा, नन ऑफ दीज ये भी गलत होगा। ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ पर एकदम करेक्ट होगा भाई, कि जो प्लेन मिरर है वो रियल इमेज नहीं बनाता, वो वर्चुअल इमेज बनाता है, ठीक है। कॉनकेव मिरर की बात करें तो यहाँ पे छः केस मिलते हैं हमें, एक केस में वर्चुअल इमेज मिलती है, बाकी सभी केसेस में रियल इमेज बनती है। तो एग्जाम में वर्चुअल इमेज ही पूछी जाती है, कौन सा केस होता है, ध्यान रखना थोड़ा सा। आगे बढ़े क्या, ये वाला क्वेश्चन भी हो गया हमारा, ईजी था। आगे बढ़ते हैं भाई। Which of the following statement is are true regarding the effect of using a thin converging lens instead of a thick converging lens? भाई यहाँ पर सीधी सी बात है, जो फोकल लेंथ होती है वो बड़ी होती है। देखो जो हमारे पास यहाँ पर क्या क्वेश्चन है, which of the statement are true regarding the effect of the using a thin converging lens instead of thick. हम थिन, थिक लेंस की जगह अगर थिन लेंस यूज़ करते हैं, कन्वर्जिंग लेंस यूज़ करते हैं तो क्या होता है? देखो जो थिक होता है ना, थिक लेंस होता है, उसकी, अ, जो पावर होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, मतलब वो काफ़ी ज़्यादा सिमेट्री लाइन से अलाइन करता है लाइट रेस को, मतलब जो फोकल लेंथ होती है वो उनकी कम होगी, ठीक है। उसके बाद जो थिन लेंस होता है उसकी फोकल लेंथ ज़्यादा होती है। ऐसे अगर हम बात करें तो जब लाइट रे आती है, ये थिक की बता रहा हूँ मैं आपको, ठीक है, और जो थिन होता है, अगर ये थिन है तो इसकी थोड़ी सी फोकल लेंथ हमें यहाँ पर ज़्यादा मिल जाती है, ठीक है। बोलो समझ में आ गया, ये डिफरेंस है दोनों में, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। आ, मतलब इसका ऑप्शन नंबर टू जो होगा, टू ओनली, ये एकदम करेक्ट होगा कि सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि जो फोकल लेंथ है वो बड़ी होती है किसकी, थिन लेंस की। अगर हम थिक लेंस की जगह थिन लेंस यूज़ करेंगे तो जो फोकल लेंथ होगी हमारे पास वो हमें ज़्यादा लंबी मिलेगी, ज़्यादा बड़ी मिलेगी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन हमारे पास है, object P moves towards the convex mirror with the constant speed v along its optics axis, speed of the images. देखो बड़ा ही कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें कोई ज़्यादा स्पीड का फॉर्मूला नहीं लगाना। आप लोग सोच रहे होंगे कि सर इसमें तो स्पीड का फॉर्मूला लगेगा ना, डिस्टेंस दे रखी है ना टाइम दे रखा, कैसे निकालेंगे कैसे करेंगे। मैं आपको दे रहा हूँ, एक मिनट सोचो थोड़ा सा। क्या आपको कुछ सोच में, ए, सोच सकते हो आप, कोई आपको अप्रोच आ रही है न्यूमेरिकल करने की? जल्दी सोचो, दस सेकंड दे रहा हूँ आप लोगों को, सोचो कुछ दिमाग में आ रहा है कि आपके NSO 2013 में आया हुआ क्वेश्चन है, ये बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है।
इसमें अगर हम कुछ चीज़ें और ऐड कर दें तो ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन और बन सकता है ना। हालांकि वो इतने लेवल पर हम नहीं जाएंगे, बस हाँ यहाँ पर एक छोटी सी बात करेंगे कि हमें इमेज की स्पीड पूछी गई है। कोई बच्चा बताएगा मुझे, कमेंट में बताएगा क्या कि क्या इसकी इमेज आ सकती है? कोई करेगा कमेंट यहाँ पर? देखो बच्चों, लॉजिकल आंसर दें अगर हम एकदम लॉजिक सा सिंपल सा, तो कॉन्वेक्स मिरर में अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पर होता है, इन्फिनिटी पर होता है, तब इमेज कहाँ बनती है? फोकस पॉइंट पर बनती है। मान लो ये फोकस पॉइंट है हमारा और ऑब्जेक्ट मान लो या फिर ये फोकस पॉइंट है और ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट पर है। तब सुनना बात ध्यान से, एक तरफ तो ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट से यहां तक आ रहा है, दूसरी तरफ जो इमेज है वो सिर्फ और सिर्फ अपने फोकस से लेके यहां तक आ रही है। दोनों एक साथ मूव कर रहे हैं, बट हमारा ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी से, इन्फिनिटी से यहां पर आ गया और ये महाराज जी सिर्फ और सिर्फ फोकल लेंथ से इतने से डिस्टेंस ट्रेवल करिए। तो मुझे बताओ कि इमेज की जब दो ऑब्जेक्ट हम अलग-अलग ले सकते हैं, ऑब्जेक्ट और इमेज, जब ऑब्जेक्ट और इमेज दोनों सेम टाइम पर यहाँ पर पहुँचे और दोनों की डिस्टेंसेस अलग-अलग है, जहाँ पर एक ऑब्जेक्ट जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो तो इन्फिनाइट से लेकर पोल तक आ रहा है और इमेज सिर्फ फोकस लेंथ से लेकर पोल तक आ रही है, तो किसकी स्पीड ज़्यादा होगी? जाहिर सी बात है ऑब्जेक्ट की स्पीड ज़्यादा होगी और जो इमेज जो है हमारी उसकी जो स्पीड है वो जाहिर सी बात है एकदम कम होगी। तो जो इमेज होगी वो speed of image is always less than V. इसकी जो स्पीड होगी, अगर ऑब्जेक्ट हमारा वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, वी स्पीड से मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो जो इमेज की जो स्पीड होगी वो हमेशा वी से तो कैसी होगी, कम होगी। बच्चों समझ में आया? सो ऑप्शन नंबर ए जो होगा हमारे पास यहाँ पर वो हमें एकदम करेक्ट मिलेगा। क्लियर है क्या इतनी बात? आई होप आपको समझ में आ गया। बच्चों आज हमने लाइट के कुछ न्यूमेरिकल्स करे थे, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गए और आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही है। इसी तरह से मेहनत करते रहे बच्चों। बहुत जल्द अब हम मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर के साथ, कुछ PYQs के साथ, बड़ा मजा आएगा। So please stay tune with us and इसी तरह के लेक्चर्स देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें बच्चों। बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। बाय बच्चों, have a nice day, thank you.